दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel next study point में। करंट अफेयर की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम शिक्षा नीति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी को समझेंगे। उससे पहले हम शिक्षा नीति को बहुत ही बारीकी से समझेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम क्विज भी सॉल्व करने वाले हैं। तो पहले हम शिक्षा नीति के बारे में समझेंगे दोस्तों, शिक्षा नीति क्या है, उससे पेरेंट्स के साथ साथ बच्चों और इसके स्कूलों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, शिक्षा नीति से संबंधित देश का कितना विकास होगा, क्या होगा, ये अभी हम इस वीडियो में एक जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार यहाँ पर समझेंगे दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब और प्रेस द बेल आइकन दबा देना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलते हैं शिक्षा नीति के इस बेस्ट टॉपिक जो इस समय बना हुआ है। nai shiksha niti 2020 में आप सभी का स्वागत है। नई शिक्षा संबंधित जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेंगे वो हम इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों। नई शिक्षा नीति जो है चौंतीस वर्षों के बाद भारत में फिर से नीति की घोषणा कर दी गई है। नीति जो है दोस्तों, अब हम नई शिक्षा नीति की जो बात करेंगे, कहते हैं कि जब किसी देश में बहुत बड़ा बदलाव करना होता है तो सबसे पहले उसकी शिक्षा नीति को बदलना चाहिए और बात इसकी शुरुआत हो गई है। अब इसकी शुरुआत हो जाने के साथ साथ भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने आज नई शिक्षा नीति की घोषणा की है। इसलिए आज आपको सबको बताएंगे कि इससे देश का तमाम छात्रों और उनके परिवारों को और माता-पिता के जीवन और स्कूलों पर क्या प्रभाव या क्या-क्या उनमें बदलाव आने वाले हैं। यदि आप छात्र हैं तो आपको जो बातें बताई जा रही है, या फिर आप पेरेंट्स हो तो आप माता-पिता भी हो सकते हो, ठीक है, आप माता-पिता हो तो भी आपको इस वीडियो में बताई जाने वाली सारी बातों को नोट करना होगा। यदि नोट नहीं करें तो आप पूरा वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना। तो अब आपको बड़े बदलाव बताते हैं। अब तक भारत की स्कूली शिक्षा टेन प्लस टू के फॉर्मेट पर चलती रही है। टेन प्लस टू फॉर्मेट क्या है दोस्तों? दसवीं प्लस टू ट्वेल्थ के फॉर्मेट, जो टेन प्लस टू फॉर्मेट है उसी के फॉर्मेट, उसी के ढांचे के अनुसार शिक्षा पर चलती रही है। लेकिन अब इसे five plus three plus three जो है प्लस फोर के रूप में बदल दिया गया है। पहले पाँच वर्षों की बात कर ली जाए दोस्तों, ये जितने भी पॉइंट आपको वीडियो ये स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, इन सभी के बारे में हम वीडियो में पढ़ने वाले हैं। नई शिक्षा नीति में जो शिक्षा का बदलाव आएगा, नई शिक्षा ये पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार क्या है, बड़े लक्ष्य निर्धारित कर सकेंगे छात्र, या फिर स्ट्रीम सिस्टम में बदलाव होगा, या छात्र जो आर्ट्स वाला है क्या वो साइंस भी पढ़ सकता है, क्या राज्य जो है कहाँ तक की पढ़ाई मातृभाषा के अनुसार करवाई जाएगी नई शिक्षा नीति के अनुसार। नई शिक्षा नीति में क्या अंग्रेजी को खत्म कर दिया जाएगा, नई शिक्षा नीति में क्या कॉलेज एडमिशन में एडमिशन लेना हुआ आसान, या फिर कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट क्या है, इन सभी के बारे में जो नई शिक्षा में अब तक लागू किया गया है सभी जानकारी हम इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात कर ली जाए प्लस पाँच की।
प्लस पाँच की बात कर ली जाए दोस्तों तो सबसे पहले हम समझेंगे प्लस पाँच किससे संबंधित रखता है। प्लस पाँच क्या है? प्लस पाँच यानी कि जब बच्चा या छात्र जो है स्टूडेंट जब एडमिशन लेगा, यानी कि पहले पाँच वर्ष की पढ़ाई फाउंडेशन स्टेज मानी जाएगी, यानी इस दौरान बच्चों की शिक्षा की नींव जो है मजबूत की जाएगी, जिसका पाठ्यक्रम एन सी ई आर टी द्वारा किया जाएगा। इसके साथ साथ खेलकूद, अन्य गतिविधियों के द्वारा बच्चों की पढ़ाई करवाना होगा। और अब जो किताबों का बोझ बच्चों के सर पर रहता था, बच्चों के कंधों पर जो बोझ रहता था, वह इतना नहीं रहेगा जितना अभी देखा जाता है। अब बच्चे शिक्षा को आरंभ करेंगे तो वो जो बच्चे अब शिक्षा का आरंभ करने वाले वो बहुत ही किस्मत वाले होंगे। कक्षा में उससे पाँचवीं की पढ़ाई से जब छात्रों का भविष्य तैयार किया जाएगा, हाल ही की शिक्षा नीति के अनुसार जो कक्षा में पाँचवीं तक की पढ़ाई है, जो प्लस पाँच बत-, पाँच बताया गया है शुरू का, वहीं से बच्चों के छात्रों का भविष्य तैयार किया जाएगा, क्या उनका भविष्य रहेगा। और बात कर ली जाए पाँचवीं की क्लास के बच्चों को सामाजिक विज्ञान, गणित, कला, सामाजिक विज्ञान संबंध पढ़ाए जाएंगे। यदि इनमें वो कहीं पर भी इनका जो फैक्ट है, ठीक है, जो कक्षा के पाँचवीं है उन्हीं में उनका जो सब्जेक्ट परफेक्ट बनेगा, वहीं से उनका भविष्य डिसाइड कर लिया जाएगा। यानी ये पेरेंट्स और बच्चों पर डिपेंड रहेगा। लेकिन यदि वो कोई इच्छुक या उनका कोई बेस्ट टॉपिक रहा या कोई बेस्ट विषय रहा, उसी पर वो चर्चा करके उसी में उसका भविष्य तैयार करेंगे। अगले जो तीन साल प्ल-, पाँच प्लस तीन जो है, उन तीन साल की बात कर ली जाए तो उन तीन साल के स्टेज में शिक्षा नीति के अनुसार वो स्टेज मिडिल स्टेज माना जाएगा। इससे कक्षा छः से आठ की पढ़ाई होगी और इसकी पढ़ाई का जो पाठ्यक्रम रहेगा वो शिक-, नई शिक्षा नीति के तय के पाठ्यक्रम पर पढ़ाया जाएगा। बात कर लीजिए अगले जो चार साल की बात है, अगले चार साल बाद निश्चित पाठ्यक्रम पर पढ़ाया जाएगा जो निश्चित किया गया है नई शिक्षा नीति के अनुसार। इस फॉर्मेट वाली चार सालों की आखिरी स्टेज होगी। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की जो पढ़ाई है, नेक्स्ट जो पढ़ाई है, नेक्स्ट स्टेज की कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की पढ़ाई, इन वर्षों में किसी विषय के प्रति गहरी सोच पैदा की जाएगी। बच्चों में गहरी सोच पैदा करने के बाद छात्रों की जो है विश्लेषण क्षमता को बढ़ाया जाएगा। जीवन में बड़े लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रेरित किया जाएगा छात्रों को, या फिर उन्हें बताया जाएगा कि आपको हर एक सब्जेक्ट के बारे में आपको किस में रुचि है उस सब्जेक्ट के बारे में पूरी उनको ट्रेनिंग दी जाएगी यदि बच्चा इच्छुक है तो। अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अब स्कूलों में पहले जैसा स्ट्रीम सिस्टम नहीं रहा है। ठीक है दोस्तों, अब यदि कोई छात्र आर्ट्स पढ़ना चाहता है आर्ट्स पढ़ने का उसे है और साइंस की भी पढ़ाई करना चाहता है तो वो कर पाएगा। ठीक है दोस्तों, आर्ट्स के साथ साथ साइंस साइंस की भी पढ़ाई वो साथ में कर सकता है। आर्ट्स के साथ यदि उसको साइंस पढ़ना है तो वो पढ़ सकता है। यदि उसके पास कॉमर्स का सब्जेक्ट है और वो कॉलेज जब पहुंचता है तो उसे फिजिक्स में इंटरेस्ट हो जाता है तो वो फिजिक्स, बायो, मैथ्स कुछ भी पढ़ सकता है। ठीक है, लेकिन ये तभी संभव है, इसके लिए एक अलग विषयों का पूल तैयार किया जाएगा और आपको उस पूल से ही अपना विषय का चुनाव करना होगा। यदि विमान, यदि विज्ञान के छात्र का, छात्रों को इतिहास में दिलचस्पी है और उसके लिए पूल में ये दोनों विषय शामिल किए जाते हैं, ठीक है, यदि उसको जब पूल का चुनाव करवाया जाता है तब ये दोनों विषय यदि उसके अंदर शामिल है तभी छात्रों को इनकी पढ़ाई एक साथ कर सकते हैं। तो ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट नई शिक्षा नीति से संबंधित है, इन्हें आप ध्यानपूर्वक सुनना दोस्तों। थोड़ी देर का जो वीडियो है, मतलब यदि कुछ समय आप इस वीडियो को सुन लेंगे तो आपका जो क्वेश्चन क्विज का है उसे बिल्कुल भी रटने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आपको आसानी से ये फैक्ट समझ में आ जाएंगे। हालांकि इस पर अभी पूरा स्पष्टीकरण आना बाकी है। अभी शिक्षा नीति में अपना जो अभी जो शिक्षा नीति है उसमें यदि आप कॉमर्स है, कॉमर्स से हैं तो आपको कॉमर्स का सब्जेक्ट ही पढ़ना पड़ेगा जब आप कॉलेज में पहुंचते हो। साइंस का है तो science, maths, maths, bio, bio, यदि कोई आर्ट्स का है तो वो बंदा आर्ट्स ही लेगा, ठीक है, जब कॉलेज में पढ़ सकता है। लेकिन जो नई शिक्षा नीति है इसके अनुसार क्या होगा, यदि उसके पास जो पूल तैयार किया गया है, जो तैयार किया गया उसके अनुसार जो उसके सब्जेक्ट चुने गए हैं वो सब्जेक्ट वो स्टडी कर सकता है। छात्रों के लिए पाँचवीं तक की पढ़ाई मातृभाषा में ही होगी, यानी कि जो पाँचवीं तक की पढ़ाई है वो मातृभाषा के अनुसार करवाई जाएगी। उस राज्य के मातृभाषा और देश के मातृभाषा के अनुसार जो बच्चा जैसे पढ़ना चाहे वैसे उसकी स्टडी करवाई जाएगी, यानी कि अदरवाइज़ कोई सी भी भाषा नहीं ली जाएगी। ठीक है, अब अंग्रेजी में पढ़ाई की अनिवार्यता समाप्त हो जाएगी। आप अपनी राष्ट्रभाषा या लोकल भाषा में पढ़ाई कर पाएंगे। उदाहरण के लिए यदि आप अपने बच्चों को हिंदी, मराठी, तेलुगु, बंगाली में पढ़ाना चाहते हो तो पढ़ा सकते हो। नेक्स्ट बात कर ली जाए, यदि सिक्स क्लास में जाने के बाद बच्चों को कंप्यूटर कोडिंग सीखने का मौका दिया जाएगा। जब बच्चा छठी क्लास में पहुंच जाएगा तब उसे कंप्यूटर कोडिंग सीखने का मौका दिया जाएगा, जो चीन के बच्चे सीखते हैं। ठीक है, चीन के जो बच्चे रहते हैं वो कम उम्र में ही कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर से संबंधित सारी जानकारी ले लेते हैं और भविष्य में चलकर उनका भविष्य बहुत ही वैज्ञानिक और साइंटिस्ट के रूप में निखरता है। अब भारत के बच्चे भी छोटी उम्र में मोबाइल और कंप्यूटर जैसे सॉफ्टवेयर बनाने की तकनीकी सीख पाएंगे। यदि कोई छात्र इंटर्नशिप करना चाहता है, यानी उसे किसी सब्जेक्ट में रुचि है, तो वह उस सब्जेक्ट से जुड़ी सभी जानकारी विशेष प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के साथ कर सकता है। आपको एग्जाम्पल के रूप में बता दिया जाए तो अगर आपका बच्चा यदि painting, songs, photography, software internship के लिए इंटर्नशिप के लिए कर सकता है। यदि आपका बच्चा किसी पेंटिंग में इंटरेस्टिंग है तो वो स्कूल की ओर से इंटर्नशिप की तैयारी, पेंटिंग की तैयारी कर सकता है। यदि सॉफ्टवेयर में इंटरेस्ट है तो वो किसी कंपनी में स्कूल के द्वारा इंटर्नशिप कर सकता है। बात कर ली जाए अगले जो चार वर्ष है नाइन से ट्वेल्थ तक, यानी नौवीं से बारहवीं तक, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं तक की कक्षा की में परीक्षा अब सेमेस्टर के आधार पर होगी। ठीक है, सेमेस्टर के आधार पर करने का मेन कारण ये है कि बच्चे क्या होते हैं, नाइन्थ से ट्वेल्थ वाले बच्चे क्या सोचते हैं कि पूरा साल नहीं पढ़ते हैं। ठीक है, लास्ट के एक या दो महीने या फिर एग्ज़ाम के टाइम पढ़कर ही जाते हैं और एग्ज़ाम में बैठकर कुछ लोग तो पास हो जाते हैं, कुछ और अच्छे नंबर से पास हो जाते हैं और कुछ क्या रहते हैं, फेल भी हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि लास्ट में पढ़ लेंगे, आखिरी में पढ़ लेंगे, जब एग्ज़ाम आएगी तब पढ़ लेंगे, ऐसा सोचकर स्टडी की तैयारी नहीं करते हैं। तो इसलिए अब नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की कक्षा में परीक्षा अब सेमेस्टर के आधार पर होगी, इसलिए आपको पूरा साल पढ़ना पड़ेगा। साल में दो सेमेस्टर होंगे और हर छः माह में एक परीक्षा होगी और दोनों सेमेस्टर के अंकों को जोड़ना आपकी फाइनल मार्कशीट की तैयार की जाएगी। तो बात कर ली जाए छात्रों की समझने की क्षमता पर, छात्रों की जो समझने की क्षमता है उस पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। ठीक है, तो अभी हमने क्या-क्या पढ़ा है इसमें, नई शिक्षा नीति समझ लिए, five plus three plus three plus four को समझ लिया है। इनसे जुड़े हुए क्वेश्चन हम अगले जो अपना पॉइंट बनेगा उसमें करेंगे। क्या इससे जीवन पर बड़े लक्ष्य पर निर्धारित कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं, ये अभी हमने पढ़ लिया है। ये स्टीम सिस्टम पर अभी हम पढ़ने वाले हैं। स्टीम सिस्टम का क्या था दोस्तों, इसके बारे में समझेंगे। इससे पहले बता दिया जाए, बदली शिक्षा नीति से कॉलेज एडमिशन लेना हुआ आसान कैसे हुआ ये समझ लीजिएगा। यदि आपकी ट्वेल्थ में प्रतिशत कम रहे और जब मेरिट बनती है तब मेरिट के आधार पर वहाँ पर टॉपर ने अपना स्थान ले लिया। यदि कहाँ पर वहाँ पर आपका नाम नहीं बनता है और आपको बहुत रुचि है उस कॉलेज में जाने की, तो आप कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट देकर आप अच्छे नंबर से अपना कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट देकर एक मौका फिर दिया जाएगा। बोर्ड परीक्षा के नंबर के साथ कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट के नंबर जुड़ेंगे, फिर आपको एडमिशन दिया जाएगा। तो ये आपके लिए कॉलेज में एडमिशन लेना हुआ और भी आसान। तो ये दो पॉइंट आपको समझ में आए होंगे। ग्रेजुएशन की पढ़ाई को जब नई शिक्षा नीति आई है अभी, इसके अनुसार जो ग्रेजुएशन की पढ़ाई में तीन से चार साल का रहता है, ठीक है, कोई ग्रेजुएशन का जो रहता है वो तीन साल का रहता है, बी बी टेक की बात कर ली जाए तो वो चार साल के ग्रेजुएशन में रहता है, ठीक है। तो इन तीन और चार साल के ग्रेजुएशन को हर साल के लिए यदि कोई बच्चा, यदि कोई छात्र एक साल के बाद यदि किसी समा, यदि उसके फैमिली कोई प्रॉब्लम हो जाने के कारण यदि या अदरवाइज़ कोई सी भी प्रॉब्लम होने के कारण एक या दो साल में जब वह कॉलेज या कॉलेज छोड़ देने के कारण जब उसका जो दो साल वेस्ट होता है, फिर वो जब नए सर से खड़ा होता है, नए सर से जब वो पढ़ाई कर शुरू करता है, तब उसके पास दो साल जो है उसके वेस्ट हो जाते हैं, ठीक है।
इन दो साल को वेस्ट नहीं किए जाएंगे। यदि कोई एक साल का स्टडी करता है तो उसके लिए एक साल का सर्टिफिकेट दिया जाएगा। दो साल की स्टडी कर ली, यानी कि दो साल तक कंटिन्यू एग्ज़ाम भी दी और दो साल तक अच्छे से तैयारी करी और अच्छे से मतलब कॉलेज को कंटिन्यू रहे, तो दो साल का जब हो, दो साल की बात कर ली जाए तो दो साल करने के बाद उन्हें डिप्लोमा दिया जाएगा और तीन साल जब कंप्लीट करने के बाद उन्हें डिग्री दी जाती है। तो अभी हाल ही में नई शिक्षा नीति के अनुसार एक साल का कोर्स कंप्लीट होने पर यदि किसी को कोई प्रॉब्लम होती है तो उन्हें एक साल का सर्टिफिकेट दिया जाएगा। दो साल कंप्लीट होने पर कोई कॉलेज छोड़ना चाहता है तो उन्हें डिप्लोमा दिया जाएगा और तीन साल पर तो बखूबी डिग्री दे ही दी जाती है। तो ये जो है मोस्ट फैक्ट रहा है। इससे किसी का भी ग्रेजुएशन की तैयारी के बीच में यदि कोई ग्रेजुएशन करने के बीच में यदि कोई चला जाता है, यदि कोई इस कॉलेज को छोड़ देता है, तो वहाँ पर उन्हें जितना भी उनका पॉइंट बना है उस पॉइंट के अनुसार उनको सर्टिफिकेट या फिर दो साल होने पर डिप्लोमा देकर डिप्लोमा दिया जाता है। इस व्यवस्था को मल्टी एंट्री और मल्टी एग्जिट व्यवस्था कहा गया है, यानी आपके हिसाब से आप जैसा चाहो वैसा कर सकते हो। आपको दो साल का कोर्स चाहिए, दो साल का डिप्लोमा चाहिए तो आप डिप्लोमा करके मल्टी एग्जिट ले सकते हो, या फिर दो साल के बाद यदि आप नया कोर्स करना चाहते हो तो दो साल आपके जोड़कर मल्टी एंट्री डिप्लोमा में आप थर्ड ईयर में पहुँच जाओगे। अब अकेडमिक बैंक और क्रेडिट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट नई शिक्षा नीति में आया है। अकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, आप एक साथ दो या अधिक कोर्स कर सकते हो और जहाँ तक कहना जहाँ तक करना चाहो कर सकते हो, और जैसे आपकी स्टडी है उसके अनुसार आपको अंक इस बैंक में ऑनलाइन जुड़ जाएंगे। ठीक है, कौन सी bank? Academic bank of credit, जो नई शिक्षा नीति के अनुसार आई है। फाइनल डिग्री के लिए कोई कोर्स करेगा तो उससे क्रेडिट को इससे जोड़ दिया जाएगा और आखिरी में इसमें आपके फाइनल डिग्री में अंक जोड़कर आपको मार्कशीट प्रदान की जाएगी। और यह व्यवस्था पूरी तरह से डिजिटल होगी और ऑनलाइन होगी। एम एच आर डी जो मानव संसाधन विकास मंत्री, मानव संसाधन विकास मंत्री जो है रमेश पोखरियाल निशंक और उनकी टीम ने तैयार किया है, और उनकी टीम का कहना है जो ये आपको बात बताई गई है। पेरेंट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण एक बात सामने आ रही है, पेरेंट्स के लिए तो और स्कूल के लिए और छात्रों के लिए जो बहुत ही बड़ा मुद्दा सोचा हुआ था। पेरेंट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी जो स्कूल की फ़ीस को लेकर चिंतित रहते हैं पेरेंट्स, इसके तहत नए नियम निर्धारित किए जाएंगे और स्कूल और कॉलेज एक निश्चित फीस से ज़्यादा कोई आपसे नहीं किया जा सकता है। ठीक है, कोई आपसे स्कूल की जो निश्चित फीस की गई उससे ज़्यादा कोई पैसा आपसे नहीं लिया जाएगा। आप से आप आज से सोच रहे हैं कि ये नई शिक्षा नीति लागू कब होगी, ठीक है, तो ये जो नई शिक्षा नीति अभी लागू नहीं हुई है, ये अभी चर्चा में चल रही है। अभी इसका जो है यह आपको बता देता हूँ कि जो बिल है ये तैयार किया गया है। ठीक है, ये तैयार किया गया है और यह जो बिल का नाम दिया गया है ये दिया गया है नेशनल हायर एजुकेशन बिल। फिलहाल कैबिनेट में मंजूरी दे दी गई है और यहाँ के बाद जब कैबिनेट के बाद ये जाएगा संसद में, और संसद में जैसे ये बिल पास होता है, संसद से कंप्लीट होने के बाद यह कानून के रूप में शकल ले लेगा, यानी कि कानून के रूप में बदल जाएगा और फिर इसे राज्य सरकार को सौंपा जाएगा। राज्य सरकार अपनी अपनी भाषा के अनुसार राष्ट्र की भाषा को जोड़कर वहाँ की राज्य की भाषा में बदलकर उसे अपने राज्य में लागू कर दिया जाएगा। इस नीति में से इस नीति के चलते अब मानव संसाधन विकास का नाम यानी कि एम एच आर डी का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय रखा जाएगा। यह शिक्षा नीति 2021 से 2022 एकेडमिक सीजन तक लागू की जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो अब हम चलते हैं क्विज पर। ये आपको इतना सारा फैक्ट समझ में आ गया होगा। क्विज क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भारत के इतिहास में अब तक कितनी बार शिक्षा नीति को शिक्षा नीति आ चुकी है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी भारत में अभी तक तीन बार शिक्षा नीति आ चुकी है। पहली आई थी उन्नीस सौ अड़सठ में, दूसरी आई थी उन्नीस सौ छियासी में और अभी तीसरी जो है 2020 में आई है। ठीक है, तो ये जो तीन शिक्षा नीति है भारत के इतिहास में अब तक तीन बार शिक्षा नीति आ चुकी है। ठीक है, तो ये जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ छियासी में जो शिक्षा नीति लागू की गई थी उसमें बदलाव कब किया गया? तो उन्नीस सौ छियासी की जो दूसरे नंबर की जो शिक्षा नीति थी उसमें बदलाव कर दिया गया था 1992 में, यानी उन्नीस सौ बानवे में बदलाव कर दिया गया था। ठीक है, यानी कुछ चेंजेस किए गए थे उन्नीस सौ छियासी की जो शिक्षा नीति लागू की गई थी उसके अंदर। नेक्स्ट है, कितने साल बाद देश की, देश में एक नई शिक्षा नीति लागू की गई है? तो जिसने भी वो पूरा ध्यानपूर्वक समझा होगा वो यहाँ पर राइट आंसर आराम से लगा सकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चौंतीस साल बाद भारत में एक नई शिक्षा नीति को लागू किया गया है। मानव संसाधन मंत्रालय का नाम, जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शिक्षा मंत्रालय। मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है अभी हाल ही में, इसको आपको कमेंट में कमेंट करना है। ठीक है, नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति जो है मैं किस क्लास तक मातृभाषा स्थानीय क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई का माध्यम रखने की बात कही गई? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी पाँचवीं, फिफ्थ क्लास की बात कर ली जाए, यानी नई शिक्षा नीति में पाँचवीं क्लास तक छात्र मातृभाषा स्थानीय क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई का माध्यम रखेंगे। नेक्स्ट है, भारत में शिक्षा मंत्रालय के मंत्री कौन है? तो अभी हाल ही में बात कर ली जाए तो भारत के जो शिक्षा मंत्रालय के मंत्री है वो है रमेश पोखरियाल निशंक, और यही है मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक। अब मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो है जिसका नाम अब भारत में शिक्षा मंत्रालय रखा गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Ramesh Pokhriyal Nishank.
अगला क्वेश्चन बनता है, किसकी अध्यक्षता में विशेषज्ञों की एक समिति, एक नई समिति जो बनाई गई है, नई शिक्षा नीति बनाई गई है, उसका मसौदा तैयार किया गया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो किया गया के कस्तूरी रंगन। के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में विशेषज्ञों की एक समिति ने nai shiksha niti 2020 का मसौदा तैयार किया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बनता है, साल तक, किस साल तक स्कूली शिक्षा 100% जीईआर यानी कि ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो सात सात माध्यमिक स्तर तक एजुकेशन फॉर ऑल का लक्ष्य रखा गया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी 2030 तक, 2030 तक ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो रखा गया है 100% जीआरपी के साथ। और बात कर ली जाए किस साल तक, यह तो माध्यमिक शिक्षा माध्यमिक स्तर की बात है, और यदि उच्च शिक्षा की बात कर ली जाए तो उच्च शिक्षा के लिए जो जी ई आर फिफ्टी प्रतिशत रखा गया है वो रखा गया है 2035, जो है 2035 आगे क्वेश्चन में कराऊंगा, लेकिन यहाँ पर दोनों को साथ में बता रहा हूँ ताकि आपको कंफ्यूज ना हो। माध्यमिक स्तर की बात कर ली चाहिए जो 2030, और जब हम उच्च शिक्षा की बात करेंगे तब 2035 तक आएगा। तो ये कंफ्यूज दूर रखना, डाउट क्लियर रखना। स्कूल पाठ्यक्रम को 10 प्लस दो ढांचे पैटर्न की जगह अब कौन सा पैटर्न होगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये बता दिया मैंने आपको शुरुआत में ही, five plus three plus three plus four, ठीक है। नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति का लक्ष्य किस वर्ष तक 3 से 18 आयु के वर्ग के बच्चों को गुणवत्ता शिक्षा प्रदान करेगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, नई शिक्षा नीति का जो लक्ष्य है किस वर्ष तक के 3 से 18 तक के बच्चों को, यानी कि 3 से 18 के आयु के वर्ग के बच्चों को गुणवत्ता शिक्षा प्रदान करेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी 2030, ठीक है, 2030 इसका राइट आंसर हो जाएगा। जीडीपी का कितना प्रतिशत शिक्षा में लगाने का लक्ष्य रखा गया है? जो अभी जीडीपी का जो 4.4% जो है रखा चल रहा है, लेकिन जो नई शिक्षा नीति आएगी उसके अनुसार कितना रखा गया है? तो जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 6%। जीडीपी का 6% शिक्षा में लगाने का लक्ष्य रखा गया है और वर्तमान की बात कर ली जाए तो 4.43% चल रहा है। नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति के अनुसार अब पीएचडी करने वाले के लिए क्या अनिवार्य किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पीएचडी करने वाले के लिए 4 साल का कोर्स अनिवार्य कर दिया, 4 साल का स्नातक डिग्री अनिवार्य कर दी गई है, ठीक है। 3 साल का रहता है, ठीक है। यदि पीएचडी वालों के लिए क्या है, यदि ये एक मोस्ट फैक्ट है, यदि कोई पीएचडी करना चाहता है तो वो 3 साल के कॉलेज के बाद 1 साल का पीएचडी यानी कि प्लस 4 साल के स्नातक करके वो पीएचडी हासिल कर सकता है, ठीक है। और यदि कोई पीएचडी नहीं करना चाहता, ये पहले ही क्लियर हो जाएगा, तो उसका जो कॉलेज का जो रहेगा वो चार साल के बाद स्नातक डिग्री ले सक, तीन साल के बाद स्नातक डिग्री ले सकता है। नई शिक्षा नीति किस कोर्स को खत्म या निरस्त कर रही है? तो M P H I L, M P H I L जो कोर्स है उसको नई शिक्षा नीति खत्म कर रही है या निरस्त कर रही है। अगला क्वेश्चन बनता है, किस क्लास से वोकेशनल कोर्स को शुरू कर दिया जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, किस क्लास के वोकेशनल कोर्स को शुरू किए जाएंगे? तो वोकेशनल कोर्स जो है, कोर्स जो है सिक्स क्लास से शुरू किए जाएंगे। वोकेशनल कोर्स आपको मैंने वीडियो में अच्छे से बता दिया था। तो किस क्लास में से वोकेशनल कोर्स को शुरू कर दिया जाएगा? सिक्स क्लास से शुरू कर दिया जाएगा। किस साल तक उच्च शिक्षा, जो मैंने अभी जस्ट आपको बताया, पचास प्रतिशत जी ई आर पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दो हज़ार पैंतीस। और माध्यमिक की बात कर ली जाए तो वो रखा गया हंड्रेड प्रतिशत, लेकिन कब तक रखा गया? दो हज़ार तीस तक। और ये फिफ्टी प्रतिशत है, इस बात का ध्यान रखना, दो हज़ार पैंतीस तक। ये लास्ट क्वेश्चन रहा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब और प्रेस द बेल आइकन दबा देना, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप अपनी तैयारी में बेहतर से बेहतर स्कोर बना सको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।